वाहे गुजी का खालसा, वाहे गुजी की फते, साड़ा हुंदा विशा बड़ा फिलोस्फिकल है, एडिंग असी रख्या है, तित्थे गडिये, सुर्थ, मत, मन, बुद्ध, और बड़ी साधी भाषा ही देखो ता नूँ उसी परसनेलटी ड्वेलमेंट भी कह सक देया, गुरुबानी दीकलाई ने जात में जोत, जोत में जाता, अकल कला भरपूर रहा, के हर मनुख देविच रोशनी है, जो जोत है, और उस जोत विच जड़ा है उपर मातम है, ग्यान अडोप्ट के में करने है, और ग्यान परगट के में करने है, ए विशा है आज़दा, परसनेल्टी ड्वेल्मेंट नो अगर असी एक लाइनेज करिये के हाओ ए परसन थिंक, फिल, एंड बेहेव, क्रियेटिविटी जड़िया है, कम्स फ्राम ए कॉन्फिलिक्ट ओफ आइडियाज, और जड़ा एस्थेटिक है, ए है अंदरली सुंदर्ता, या सहच, परसनेल्टी ड्वेल्मेंट दा जड़ा आज दा साड़ा के गुरुगंस है बनुसार या गुरुबानी उनुसार, personality development दस संकलब creativity aesthetic creativity aesthetic जड़ा philosophical word है लेकिन जड़ा personality word है युनानी दा युनान तो आया है परसोना तो बने है और परसोना दा मतलब उन्दा मुखोटा तो आड़ा जड़ा विक्तित्व है ये मखोटा है ये असली नहीं है जो दो कोई मालक तो आड़े सामने खड़ा है तो आड़ा विक्तित्व है तो आड़ा मुखोटा हो रहा है जदो नोकर है तो उसी होर हो जाओगे जदो अपनी वाइफ नाल है तो आड़ा होर attitude है जदो मान नालो तो आड़ा होर attitude है किसे तो favor लेनी है तो आटा एटीचूट हो रहा है, किसे नूँ फेवर देनी है, तो आटा एटीचूट हो रहा है किसे नूँ कोई मतलब है, तो आसी बिलकुल होर हो जान देओ और पता नहीं कितने तरीकियां तो दे मखोटे असी पायो इने इन्हों ज़रा सोच्चन दी गाल है अपने अंदर थोड़ा जा बैठे बैठे ही होने ही तो अड़े मना वेचे गाल जरूर आ रही है और असलियत देखनी है प्रिसनेल्टी डूलमेंटी ते एक छोटा बच्चा जिसनों कुछ पता नहीं है मालक है नोकर है गरीब है अमीर है जाद पात कुछ नहीं है और हर हलात इच ओई रहेगा ता सारी स्तिथियां दे विच जिद इच कोई फरक ना होगे तो बच्चा शुद है सरल है सहज है आईदा साड़ा विशा जड़ है किसे फकीज ने अपने चेलेयां नो कहा सी कि जै तुसी रब बारे परमातमा दे सबांद विच मेर तो पुछो इस तो पहले मैं तो अनू दास देना चाहना कि पहले असली चेरे यादा पता लगा लो नकली चेलेया अना मिलन असली चेरे नल नहीं हो सकदा असली सिर्फ असली नल मिल सकता है पहले जड़े तोड़े अंदर मखोटे ने यह ना मखोटे अनुदूर करो यह है ना गालिक एडम तेवदी के उते अकल दार लगे हुए ऐसी पेड़ ते नाल तक्ति लाई हुए इसी परमात्माने के यह खाल जड़े यह जड़ा फाल है यह खाना वर्जित है अकल दा पेड़ सी हो ते एक देनो खाल यह हुए उना ने फाल ते अकल आगी ते ओ वेख्या उनाने यसी ता बिलकुल नेग डाउनाने अपने अपनु टाक लिया जो परमात्मा नों पता लगया है उनने क्या होन मेरे को तौड़ी कोई जगा ने जिर यहां इस्यान पाँ अकला चलाकियां ने न ए उन जा थले उनने थले थर्टी ते सोट देता सारे हैं नो ते दुनिया पैदा होई Anyway, Man has three faces जिरे आम तो उरते हैं सी कहने हैं के First you show to the word जिरा एक ताओ जिरा सी तौड़ी सामने दुनिया दे सामने सी show कर दे हैं Second जिरा अपने बिल्कुल नजदी की आनाल घर दे आनाल और third oh है जिरा you never show to anyone It is the tourist reflection के of who you are के तुसी हो की ए तौड़ा अंदरा अपना मन जान दा है के तुसी की हो ए जिरी मैं मखोटे हैं दी गाल कीती है तो जो असी आज ए टापिक रखे है देखो किसे भी society दा, किसे भी कौम दा, किसे भी मजभ दा ओ कितनी कौम अमीर है, ओ कितना देशवासी अमीर है या गरीब है इदा सबंद materialism नलनी है, पैसे नलनी है, खुश्याली जेडि फिजिकल खुश्याली नलनी है ए बिलोंग्स टू intellect के ए कौम दे विच इंटलेक्ट किन्न है, सुर्थ किन्नी है इस कौम दे विच इस समाज दे विच सुर्थ किन्नी है, ओ मैं गाल करदा न, जंगल राज दे विच एक कुनून है, इट और बी इटन या मार देओ या मार जाओ, तिस सब इस समाज दे विच है, define और be defined तो अड़ी इन्नी personality development होनी चाहिए दिये, तो अड़ी चिन्ने ऐस अथिटिक होने चाहिए दिये, कि तुसी आपने आपनू define कार सको एज एड़ी आज बड़ी जरूरत है, और जिन्ने दुनिया दे revolution होए ने, तुसी पढ़ लो, वो सारे revolution किते न कितो है, उदे जनम दाता ने, वो scholars ने, वो पढ़ाई लिखाई वाले ने, वो personality development वाले ने और दो thoughts ने, ऐसे जिरे तौनू, तौनी personality दास दिन देने, वे, the way you behave when you have everything in hand, तौने को सब कुछ है, और तौना behavior की है, दुनिया नाल, और दूसरा, the way you manage when you have nothing in your hand, और जिदो तौने को कुछ नहीं फिर तुसी किमें behave कर देो, एक गाल जिरी है, इस गाल नो वसी आज लब ने है, कि मैं अक्सर कहना होना कि Milton दी, worldwide, Milton दा आई, जिकर डाक साब ने भी किता है, कि Milton दी यां worldwide, एक कविता होई है, paradise lost, और फिर दूजी कविता उसने लिखी सी paradise regain, साधी ये इच्छ है, paradise lost मैसूस कर देया, जदो आस पस अपनी generation नो देख देया, या अपने social system नो देख देया, आस बड़े बार है वरान उनने है, कि जड़ा गुर्णानक ने जड़ा ए सिखी दी गाल कीती, एक ग्यान दी मेमा तो शुरू होई ऐसी हो, बड़ा बड़ा ग्यान दी गाल जड़ी वार वार एते कीती गई सी, पर गाल ले है कि गुरुबिन सिंग साहब ने विद दी गाल, गुरु साब ने कैसी जड़ी वेशबूशाओ के अंदे नो पाओ पर ग्यान ले के आओ, ए जड़ी यां गाल ले, कि जड़ी उन सेंच्री दे विच असी विचर रहा हों, ए विखावे नाल ता सी अपने आपने आपनो सर्वाइव नी कार पामांगे, ना किसे उपर बाओ कार पामांगे किसे थे, ए ओनली ओनली ऑनली क्वालिटी दी गाल है, परसनेल्टी दे नाल अपने आई क्यू, एक्यू ते एस क्यू, एक इंटेलिजेंसी फिर इमोशन आगया फिर स्पिर्चुलिटी आगयी, इना तिना दे मेल दे नाल गाल होएगी, कहने द और गाल गाल होएगी. आज वड़ी जरूरत है कि गुरुगरंच सहीब दे, मैं गाल थोड़ी जी, कोड़ी है पर साच दा भी एक साड़ा लेक्चर हो गया, ते कई बार होंदे ना कि बत तमीजी दी हद तक साच बोल रहा, ता सची गाल है कि गुरुगरंच सहीब दी मालक बनी सिख कौम नू अज समझन दी जरूरत है, और समझान दी जरूरत है कि इस नू पढ़ना, विचा करना, समझना, समझाना इस साड़े अजन्डे चनी है, और एक कोर्स दा शुरू करना वी इस अजन्डे नू रिवाइव करन दी गाल सी, कि मैं पहले गाल कहिए किसी गुरुगरंच सहब नू मंदे न, गुरुगरंच सहब दी नी मंदे, तो आज वकत जड़ा इलम दा है, दलील दा है, इसलिए असी चन्या के साड़े जड़े बच्चे ने, ओ बच्चे जड़ा परसनेल्टी ड्वेल्मेंट ते है, क्रेटिविटी ते एस्थेटिक जड़ी है, ओ गुर्मानी दे विच भरी पही है, अगर उसनों असी स्टड़ी करांगे ते अपनी जड़ी पर जड़े, या आज काल दे फैशना दे, साबनल कपड़े पा ले, असी अकसर देख देया हून गुर्दवारें विच ऐसे ऐसे कपड़े पा के बच्चे आंदे ने, कई वरी बड़ा फील होंदा है, प्राबलम एए है के ए जड़ी अस्थेटिक ते क्रेटिविटी ते प्र प्रिंसिपल निंदर पाह से हिग जिनु बेंती करांगा के जड़ा आज दा टauxपिक है, इस टauxपिक ते रोशनी पान प्रिंसिपल निंदर पाह से वाहिपूर जी का खाल्सा, वाहिपूर जी की फटे जया कि आप जी नौ अल हूने विचार कर रहे सन, दी या गर्णसे अबीदे अंदर सोहुज कहने है, aesthetics नू, creativity, सिर्जनात्मक्ता, और, जड़ी गुरुबानी दी तुक, इस बारे, समंद वेच आखी गई है, तिथे, कड़िये, सुरत, मात, मान, बुद, असी जदो, गुरुबानी दी translation करना चाहिए है, तहां कहीं बारे, सोचना पहनदा है, कि यसी जड़े शब्द, लब्बन दी कोशिश कर रहे हैं, और, जो गुरुबानी दा अर्थ के रहा है, ओ, मैच नहीं कर दा, बहुत सारी गल, गुरुबानी दे अंदर जड़ी कीती गई है, पाठिशा जी ने उस गल नो पारती परिपेख विच कीती है, जड़ा प्रस्पेक्टिव है, ओ, इंडियन है, और जड़े असी इंडियन प्रस्पेक्टिव दे विच गल करिये, तजड़े western concepts ने, ओ कई वारी अधूरे जाप देने, जड़ों आर्ट, एस्थेटिक्स, यह असी इही समझन दी कोशिश करिये, कि आर्ट किनों कहना देन, एस्थेटिक्स किनों कहना देन, एस्थेटिक्स जड़े, आर्ट ताँ ओ है, ए अखरां दी होवे त अकवता बन दी है लेख बन दा है निबंद बन दो नाटक बन दा है गीत बन दा है और जह आवास दे विच होवे तो आज म्यूजिक बन जान दा है जे एस नू लाइना दे वेच या रंगां दे वेच ट्रांसलेट करिये ता ए जड़ा है पेंटिंग बन जाएगी कोई आर्ट फॉर्म बन जाएगी इवन पुरातन लोगा ने जेकर हथियार चलाऊं दी गल कीती गतके बाजी दी गल कीती नेजा बाजी दी गल कीती ते यह भी अपने आविच मार्शल आर्ट है फिर अस्थेटिक्स किये जड़ी गल सुंदर है जड़ी गल परपोर्शन दे वेच है जदों ओ साड़े मन उत्ते पर बाव पांदी है मन विच रस पैदा कर दी है ता साड़े मन दे विच्चों सोहज पैदा होंदा है अस्थेटिक्स हांदा है ए परमात्मा दी दित्ती दाद है पूरे संसार दे अंदर पूरे विश्व दे अंदर पूरे उनिवर्स दे अंदर उस पर मात्मा दा अनहद नाद चल रहे है ए सारा कुछ जे नेचर नूँ वाचिये कुदरत नूँ पेखिये ता सारा कुछ एक proportion दे वेच है, एक हुकम दे वेच है, एक नियम बद है, ते जदम उनुख उसनु परसीव करदा है, उसनु अपने मान दे विच उसना पर बाव लेंदा है, ते वहा करदा है, उसनु सारी गल बड़ी arranged नजर आउंदी है, इवन द्रखद पत्ते लगदेगे बेथवेजे होंगे पर नीज लाके तकोगे ता ओवी एक arrangement विच हैगे ने, ते तानु ओदे अंदर भी एक खुबसूरती नजर आएगी, आर्टिस्ट उसे खुबसूरती नु उगार दे अपनी पेंटिंग दे अंदर, जड़ा अनहद नाद पूरी स्रिष्ट्री विच है, म्यूजीशियन उसनु परसीव करदा ओदी जड़ी सूर्थ है वो उसनु नाद विच बदल दीए है, परसीव ओ अनहद नू करदा पर जड़ा ऊचारदा जड़ा ओ तौनू एक राग देंदा है वो नाद वेच है, अनहद तो नाद विच साधी सुर्थ ट्रांसलेट कर दी है तेमें कुदृत नूँ पेखिया जड़ा पेंटर है वो भी उस पेंटिंग नूँ अखरा देवे उन्हें प्रसीवता अंदर कीता है फिर वो उसनू एक अरेंजमेंट देंदा है ऑपने वलों ओदे अंदर जड़ा उन्हें सोभग अंदर मानें ओए वो उसनू सुंदर दे रूप विच परगड करदा है शो जफ है कि अंदर दा रास है जड़ा तो आड़े हिर दे विच पैदा होंदा है एस नो सोहोज रस आखे ते ए साधे परबातमा वननो दित्ती होई दाद है किसे वीचे वद हुंदी है, किसे वीचे एक काट हुंदी है हुन बड़ी, कोई भी ऐसी चीज नहीं, जिते विच आठ ना हुए हुँ तो अड़ा खाना बनाने है जे खाना स्वादी है, स्वादी क्यों है? उस वेच हर चीज मिकदार वेच है, एक प्रपोर्शन दे वेच है, ओदे इच क्यो, नमक, मसाले, वस्तू, हर चीज एक मिकदार वीच है तुसी तवाड़ा मन खुश हो जाना है, तो अनू एक रस आना है, जरा जिनना नमक वद हो अनू बना के देंदा है, एवी अपने आप विच आर्ट है, सो गल उस परपोर्शन नू परसीव करन दिया है, हुन सारियों तो पहली गल ए आ जाएगी, कि असी परसीव किस तरह करते हैं, परसीव करन दे लई, ओ कहन दे हन की तिन अवस्थावां हुन दियाने, साधी किस अजिए भी चीजनू पेखन दियां, जड़ी सारेयां तो पहली गल उंदी है, मतला कि एथे मैं थोड़ा जना फरक रखांगा, इंडियन फिलोसफी और वेस्टरन फिलोसफी दे अंदर, इंडियन साइन्स और वेस्टरन साइंस दे अंदर, एक मारा जना फरक है, वो किव साइंस रिएञे हां, इंग्ली सीच उसनू पर्सेप्शन कह trifो हैं, हिंदी पंजाबी उसनू पेखना कहते हैं, कि जड़ोसी परसीव करने ऐा, ऐस पर वेस्टरन साइकोलोजी या साitäten ओन्देए ने की साढ़ी आख था काम कर दी जिम्हें कैमरा काम करता है जिम्हें कैमेरे पिछे चित्र बंदा है इमिज बनेया इमिज जैसे डिया न्वस दे गया न्वस तो ब्रेन डौ इज गया ब्रेन अनू Cry फा न्व से यह बना दिया है कि सफ क्या मेरेत है, वोय क्यांesis का जिएंद करना है। कि साधियां पांज ग्यान इंद्रियां, पांज करम इंद्रियां तो इलावा एक ग्यारवी इंद्रिय उन्दी है जिन्नों अंतह करन केंदेने ओ जड़ी अंतह करन है ओ साधे स्रीर विचों बाहर निकल दिये जिस वस्त नों छोंदी है उस उस वस्त दा रूप ग्रहन करके फिर वापस चली जान दी है इस करके सानों वस्त बार दिस्ती है अन्तेह करन नो बहुत विस्थार दिता गया है अन्तेह करन्दा ते अन्तेह करन्दा ही पाग है सुर्थ अन्तेह करन्दा ही पाग है मान अन्तेह करन्दा ही पाग है बुद्ध अन्तेह करन्दा पाग ही है सद्धियाद सो अंता करन नो एक बहुत विस्थार दिता गया है और मैं इस जो आप जीनल गलसांजी कर रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर जो स्वन सिंग नेकी ने कताब लिखिया गुर्मत मनो विग्यान अंता करन दे उनने पूरा विस्थार दिता है इस दे अंदर मैं उना दी छोटी जीनी कटना कि असी पेख दे आं ते एसी पेख दे अंदर सुर्थ देना आला ओं जित्थे तवाड़ी सुर्थ टिकी है ओं ही तुसी पेख होगे उना दी कटना हो रहा है जड़ी उनना ने जिना दसंदडेयां दुर्मत वंजे मितर असाड़े सेही एक ना पूस्तक है उन्हानने जिमें-जिमें लोगानू मिले उन ना लूनाने गल की ती ओनना तो जड़े अनभवले उदी कल रहा है तो एनक वारी में ते पागत सिंह पाइवीर सिंह नू मिलंगे पोफैसर पागत सिंहbn practice Success आज पाइवीर सिंग बड़े रंग वीच ने तुसी जरूर मिलो। आज पाइवीर सिंग बड़े मगन सन अपने बाग दे विच टहल रहे सन। ते टहल दियां टहल दियां कहन लगे इशारा कीता मेरे पिछे आ जाओ। कहन दे आज सी पिछे चलेंगे ते एक जगा जाके पाइवीर सिंग बड़े मगन खलोगे। कुछ देर खलोते रहे ते फिर इशारा कीता एक की हो रहे हैं। कहन दे ने पगत सिंग कहन दा है जी ओकी रहे हैं एक तितली हैं फुलां दे उते मंडरा रहे हैं। ते होड़ की ओ रहे हैं। फिर निकी साफ ने पूछे है क कहन भी तुसी की कीता है, तुसी की वेख यह खे एन एक सुन्दर्ता दुझी सुन्दर्ता नूँ चुम रही है। केंदें एप這邊 है वीडिवाइड है, Hisionुग की आप पे रस्या, आप रास। असी वेस्ट दे अंदर परसेप्शन दे तिन लेवल्स लेने हैं इक कहने हैं परसेप्शन किसे चीज नू वेखना इक कहने हैं एप्रिसेशन एप्रिसेशन होंदा है जदो उस नू किसे सिमली दे नाल जिमें सुनवरता दी गल करने हैं उप्रिसेशन है पर केंदा है थर्ड लेवल होंदा है अपरसेप्शन अपरसेप्शन विज्डम तो पैदा होंदा है जिस वेले तुसी तो अड़ी आतम विभोर हो जानदा है मुनुक जो दो मुनुक दी जड़ी आतमा है वो परमातमा दी होंद नो महसूस कर दी है ते फिर अपरसेब्शन होना है तो अड्डी शूर्थ कित्य टिकी है तुसी उस तना हैं किसे वस्तुनू वेख्षोगे सुर्थ कित्य टिक दी है? सुर्थ केन दे हान की ए कदेता साथे सरीरिनल जुड़ी उन दी है तै शरीर दी लोड़ा नो ही ट्रान्सलेट कर दिया है जिवे कोई कम करना होवे किसे अनजांदेश वी चले जाऊ ते तुसी लब देऊ कोई ट्रान्सलेटर लब जाए कोई दो-पाशिए लब जाए तो अडी गल नो जो तो अडी गल है एहो काम कर दी दो पाशी है दा केंदे साड़े सरीर दियां लोड़ा ने पोख लगी है अत्रे लगी है ठंड लगी है हूँ नीद आई है ते सुर्थ दे अंदर ओ जड़ी लोड़ा समा जाएगी तुसी जड़ तक सुर्थ विच परगटना हुए पोख तुसी खाओगे नहीं बहुत वारी होंदा है तुसी मन मार के पोख लगी हो या किसे इंट्रेस्टिंग काम विच लगए हो ते तुसी पोख नू पिछे चट देंदे हो पोख तरे भी तु आनू विसर जान दी बच्चा खेड विच मस्त होए उनू कुछ नहीं सुझदा सिरफ खेड ही सुझदी है ते वड़े बंदियां दा भी यही काम है जदो अपने काम मिच मगन होन था कहीं बारी है कंटा भीद गया लंच टाइम ही निकल गया ते जदो कम कोई न होए ते कुवेले भी पोख लग जाएगी सुर्थ तो अड़े सरीर दियां लोड़ा नू भी ट्रांसलेट कर दी है सुर्थ तो अड़ियां मानसिक लोड़ा नू भी ट्रांसलेट कर दी है सुर्थ साड़े जड़ियाँ मानसक लोड़ाने मानसक लोड़ा की ने मैं अपना परवाव पा सका मैं लोगा नू चंगा लगा मैं कोई मोखोटा पालवाँ जी में परसोना दी गल कर रहे है कि personality दा अर्थ ही मोखोटा परसोना कि जड़े ग्रीक दे नाटक कार जड़े एक्टर्स हुन दे सी और मुखोटे पा करके एक्टिंग करया कर दे सां जित्थों दी परसोना निकले आ ते आज भी बच्चे यहां तुसी देख्या होना है एलेक्शन दे भी शारा ने मोदी दे ओर मुखोटे पाले सां ए दस्वन वास्ते कि आसी ओस दे वाल हां राम लीवा दे वेले कोई रामन दा कोई हनुमान दा है मुखोटे पाके दे तुर्दे ने नाटक कर दे लिए तै आसी दुनिया मिच्छना ताक ही करने आँ असलियत नहीं हुंदी साम्डे शक्षियत दी पाध्षा था उस असली सक्षियत दी गल कर असली सक्षियत की है असी अपने होंदा पर गटावा करन दे लए मखोटे पहन देयां पर तीसरी जड़ी गल है सुर्थ आत्म नू जदो छोंदी है जदो शब्द नू सुनदी है जदो शब्द विच जीऊंदी है जदो शब्द नू ट्रांसलेट कर दिया है ते इस पाउर जीवन नू ट्रांसफार्म कर जान दिया है फिर ए सारे इस जीवन नू गुरुमुख वाला गुरुवाला जीवन जो गुरु दस्य है उदे अंसार सुर्थ जड़िया है अपूरे जीवन नू टाल देंदी है जवह पाईमीर सिंग है लिख देने राणा सूर्थ सिंग द नू शबद दे नाल जोड़ोगे और ना सिखी दे विच परिपा कहुंदे जावोगे सिखी दे गुर उतने ही परगट हुंदे चले जानगे जिनना जिनना असी सुर्त नू शबद दे नाल जोड़ांगे पाठ्षा ने ते गालिय ही की ते कि शबद गुरु सुर्थ तो नुचेला कि जदों सुर्थ सुनें ते सुर्थ पाव है कि सुर्थ पाव ही है साड़े अंदर दा ओ केंदर बिंदू जित्थों दी असी त्यानमगन होने है ते जदो मनोख ते आनमा गन हो करके शबद नो सुनदा है ते फिर अंदर दी जड़ी तो अड़े कड़िये सुरत मात मान बुद्ध मात मती साधी मात साधी सुमात बनेगी के कुमात बनेगी पैड़ी मत आएगी के चंगी मत आएगी ए मत कड़ी जानी है असी चंगे पासे तुरना है केड़े पासे तुरना है ए जदों शबद नाल जुड़ेगी ता साधी मत भी कड़ी जाएगी मत मन मन नने नू सिहारी मनी खा इसनू इंटेलिजेंस के देन इंटेलिजेंस भी त्वाड़ी ओनी शार्पन हो जाएगी क्योंकि जिनी साधी इंटेलिजेंस है वो उस दे उत्ते क्लाउट्स ने किदे एमोशनलिटी दे एक मैं छोटी जिनी गल आम तूर दे स्कूल दे कंटेक्स्ट विछ लेना टीचर पेरेंट्स भी जिए बच्छा थे बड़ा इंटेलिजेंट है बात शरार्तियां बहुत है यह पड़ाई विच त्यान नहीं करदा जिस करके बड़े चंगे नंबर ले सकता है पर क्योंकि रुजिया है दूजे पैड़े शरार्तन दे अंदर सो जडों एक खतम हो जाए ए जड़ा ओस नूँववदी इंटेलिजेंट का आए वे पड़दा ओड़ा पा पीरहाई थे ते फिर बच्चिया ओना ही इंटेलिजेंट हो जाएगा। हर एक दे अंदर एक बेसिक इंटेलिजेंस है। पर ओं इंटेलिजेंस उन्ही वर्ती नहीं जान दी। तो उसी अंदाजा लगा लो। असी B, A, M, A, हाइट स्कैनरी किन्ना दुन्यावी पड़ाई करते हैं हुंदा ए है ओद्रो इंट्यान देने आ नबे परसेंट इंट्यान इस लिखन तो बाद पुल गया हुंदा है। इंट्रिव्यू देन जानने है, सारा कुछ याद होंदा है, बस इंट्रिव्यू तो बाहर आए, थोड़ी देर ते याद रहनदा है, कि मैं ऐले ऐले स्वाल दा जवाब देता है, उस तो बाद पूल जानने है, कि स्वाल केड़े, पुछे सी ते मैं जवाब केड़े देते स क्योंकि साड़े अंदर जित्थे याद शक्ति है उत्थे पुलंदी शक्ति भी है क्योंकि जे असी सारा कुछी याद रख लेए ते दमाग एनक नहीं फिर बहुत वड़ा चाहिद है जगह ही नहीं है साड़े को लेने कुछ रखन दी असी उन्हें ही याद रख सकते हैं जननी को कपैस्टी साड़े अंदर है सो मन मन तो पाव मनीखा मनीखा भी पर्खर हो जाएगी सव्तिशन भी पर्खर हो जाएगी इंडियन इंटलिजन उसी देखो कर एक Western concept देता कि इंटलिजन जढ़ी है वो आई क्यू दिता है, इंटेलिजेंस कोशिंट दी गल कीती, बे सो होवे ते नॉर्मल है, एक सो तो उपर होवे, ते एवरेज तो उपर है, सो तो थले होवे, ते ओधी इंटेलिजेंस काट है, इंडियन सिस्टम देवे, जो इंटेलिजेंस नू तिन तरीके अनाल दस देना, वो कहने ने कि इंटेलिजेंस जड़ी है, जड़ी मनीखा है, वो इस तरह दी है कि यहां ते ओ, जनू क्या ज़न्दा है, कहने जी राबड बुद्धी हुन्दी है, वो कहने राबड आओ, उन्दी को गल समझ आएगी, जाज तक उते प्रेशर है, प्रेशर हटेया, ते हाल कुछ पूल गया, ते कहने दूजा है, चामड बुद्धी, चामड बुद्धी हुन्दी है, चमड़े ते भी जिन्नी को मोरी करोगे, उन्दी ही रेगी ना वदेगी ना कटेगी, जिन्नी कल किसे नू समझ आएगी, उन्नी समझ आएगी, ना उस तो वद करेगा, ना उस तो काट करेगा, ते कहनता है, तीसरी हुन्दी तेली का बुद्धी, कहनता है, पाणी हुन्दी तेल दी छिट पाओ, और पूरी तेल दी एक छिट पाईए, और पूरे पाणी दे स कि मुनुख प्रेशर मन के सिख रहे है कि अंदर दे पो तो सिख रहे है जिस दिन उन्हें अंदर दे पो तो सिख लिया उस दिन ओ तेलिका बुद्धी वाला बान जाएगा उन्हों गली के शारा ही कीता और सारी गल समझ जाएगा हुन मनुख दी ए जो अंदर टिकान दे नाल, सुर्थ टिकन दे नाल, ओर दी इंटेलिजिंस भी तेलिका हो जाएगे ते बुद, बुद तो पाव है विजडम, विजडम नो जदो आखिये ता बबेक बुद, हुन बबेक दे दो अर्थ महान कोश्विच देते ने एक है वित्रेक, वित्रेक तो पाव है जड़ा साच ते चूट दे नितारा कर सके ते दूज़ा है विब एक, जदो दो आखिये तो एके दे वेच बुद्धी चली जाए कि सब कुछ उस परमातमा दे होर कुछ भी नहीं जिमें, निकी साब कहने दे बई, एक सुंदर्था ने दूज़ी सुंदर्था नो चुम्याओ, दो सुंदर्था है यह नहीं है इक को बिब एक, जदो बिब तो एक दी पावना आ जाए ता बुद्ध है इस बुद्धा विकास हो जाए पाव मैंनू हर जर्रे जर्रे मिच उस परमातमा दी होंद नजर आए उस परमातमा दे कीते हो एक कारज नजरान ए मेरी बिबेक बुद्ध परगट हो जाए तित्थे कडिये सुर्थ मत मान बुद्ध पावे तिन्ना नू अंतह करंदिया जिनिया वक वक कंपार्टमेंट्स ने उना सारे नू शार्पन कर दी है बग एक वारी जै मेरी सुर्थ शबद विछ टिक जाए शबद टिक दी नहीं क्योंकि कदे सरीर ते के ऑसिलेट कर दी रहने कदी सरीर नहींद जुडगई कदी मान नहींद जुडगई कदी आतम नहींद जुडगई ते करें आले चाल पहला पोख लगी है पहला पोख पाफ सुर्थ हुन स्रीर ना जुड़ी सिदे स्रीर दे काम शुरू हो गए नहीं मैं उन्हों मिल आवाँ उन्हों फोन कार लावाँ उन्हों मन ना जुड़ गई सो यह उसिलेट कर दिये कुमदी है जिमें नारद चाट दे स्वर की चुंदा है चाट नरद की चुंदा है चाट मात लोग ही लिए आके तिनना दिया है खबना सुनांदा रहनदा दे शोर पाया रखदा है इसे तरह साधी सुर्थ विच भी जड़ा मन है नू पटकाई रख इस दा विगास करना पेंदा है क्योंकि ए जड़ी लाइन तिथे कड़िये सुर्थ मत मन बुद्ध ए लई गई है सरम खंड दे विच्छों सरम खंड की बानी रूप तिथे काड़त कड़िया बहुत अनूब तिथे काड़िये सुर्थ मत मन बुद्ध तिथे कड़िये सुरां सिधां की सुध हुन सुरां देवते सिद जिनने सिद्धी हासल कीती सारिया तो ओखा कम है ए शरम खंड बड़ी मेनत वाला काम है कि एह में कोई गल्ना वाली गल नहीं है एक कोई विचारा नाल एता इंटर्निलाइज करन दी क्योंकि इस तो पहला ग्यान खंड है ग्यान खंड दे अंदर त्वाड़ा ए सारा बहरी ग्यान सी कुद्रत दा ग्यान इस सारे कुद्रत दे अंदर केते खंड मंडल वर पंड कितना कुछ है कितने इंद चांद सूर केते केते मंडल दे कितना कुछ है बर वुसनों इंटरनलाइज करना असी ज्टम बड़ा लावने मैं सधेus अधेकोle नौलज बड़ी हुंदिया पर वो अंडर्स्टेंडिंड्ड में हुंदिया है उन्डर्स्टेंदिंग है पर अंडर्स्टेंडिंग भी हो गई, इंसाइट नहीं हों दी, इंसाइट भी आजाए, उस तो गे विज्डम चाहिए दी आए, तो उन छोटा बच्चा है, उनु जेकर को ना बना न वास्ते बेए कार बना, उनु को मज यहां कोई बना दे ओदी यहां चार लटा दिखाएगा, ज़तो प्राइमरी तो उपर आंडा न ते फिर उनु को ना आट बनाए, ते फिर उनु को ना आट बनाएगा, उनु चोटी लट कितिया, कहना है ते पिछे छिपी होई है, दो चोट्य बच्चे नु को भी तो चार क्यों बनाएगा, ते चार कुछ्ते बनाएगा, कहना झानि ह Navy ़ृट से आ dokर आपनी परसेप्शन है, अब साथी परसेप्शन अंद्रों इवाल हुं दु है डवलिप हुं दी है, छोटे बच्चे तो आर्टिस दी, असी भी जे कर जे आर्टिस नहीं है, सानू लाइना दा ग्यान नहीं है, असी बेठवियां चीजां बनावांगे, पर एक आर्टिस तो आनू वेके इनी सोनी शकल बना देगा, तो उसी वावा करोगे, पाव ए बड़ी मेहनत दा काम है, उ तो आनू सुन्दर लगे, तो आड़े मन नू खिच पावे, पर वैसे तो उसी हाथ मारोगे, तो उसी कहा कि शोर मचाया हुए है, तो गाना, गाना, आमे ना गा, जे गाना आउंदाय थे गा, असी थे, एंजी बोल देया, ओदे विच्चों एक सुन्दर ता पैदा करनी, गुरू पाच्छा सानू इस बारे बाणी दे वेच सानू सेथ देने, कहने ने मनों जे अंधह कूप, केहा बिर्दना जाननी, मन अंधे उंधे कवल दिसन खरे करूप, इक जानन केहा न बुझे तेनाड सुगड सुरूप, इक ना नाद ना बेद ना गी रस, रासकास ना जननन्त, इक ना सुद्ध ना बुद्ध ना अकल खर, अक्खर का प्योना लहंत, नानक ते नर असल खर, जे बिन गुर्ण गर्ब करांत, गुरू पाच्छा ता कहने ने ते नानक ते नर असल खर, असल खर कहने ने असली खोते ने वो मनुख, जे अंधर दे कर दो जीखा नाग्की फिक विए गुन है नहीं पर होना हर आथ भूटरूमा हो हें अपने हाफ इ lot गुना गउना पर किस फिप कोई गुटे सबस्क्तशु पर दुज्देशने पर होन दे की कोई हों दे कर दे अ ए yenge इननना सुना राग गाय है जे रनने राग दी ही समझ नहीं ते जैसी काऊं के एम भी बस आ कर रहे है कोई मतलब दória है नहीं पे रो किसे ने कोई बुजारत पाई किसे ने कोई गल सुनाई किसे ने कोई च्टकुला सुनाई और किसे नू समझ नहीं आया, ते पाव अखर का पे ओना लहन्त, उन्हें अखरांदा अर्थ नहीं समझ या, ते ओस दे कन्ना दे विच असी गल सुनाई, पर उन्हों अर्थ हीन सी, ओ दे लई. ते ग्रोड़ पात्षा एक ते ग्यारहन डिफरेंट स्कॉलिस्टिक अबिलिटेज दिकल कर रहेने, इस इससलोक अन्देर इस लोग दो आए एक वारी गुरु गुरहण सहिप जी थे बारहां सो चेली आख दे आया है, इक वारी शौदाव वारें इस स्लोग वारा दे वह द आपने आपनों बडा स्याम गालता साध्डी ऑसी अपने आपनों घ्वॉन्दे विद्वान पर है नहीं है की असी अपने विधितानों बरमेच सक्क देयां, किसे विद्वान ना, यह गुरू सहीन ना पर जड़ा बाणी नू पढ़ना या गाउना आजाए कहाए कि मेरे वर्गा कोई है नहीं पर एता किर्पा है उस दी जिसुते ए दात देवे उसको लो ए कम करवा लवे पाव है उस दा पंडार अमुक पर ए उसनु ही बक्षिया जानता है जड़ा इस दे वल तुरे असी जेकर गुरु पाथ्षा दे इस सरम खंड की बाणी रूप तिथे काड़त कड़ गया बहुत नूप ए बहुत मेनत वाला काम है जड़ों अपने अंदर लेनू सोधने अपने अंदर लेनू सुर करने क्योंकि साड़े अपने अंदर इन्हें कंफिक्ट्स ने ओना नू इंटरनली रिजॉल्व करना इस सारे उन तो अखा काम होया करता है ते ये सारे नहीं तो ओखा काम इसे करके सर्म खंड दे, मिहनत वाला काम, आपने अंदर नो अपने अंदर दी त्यारी करनी, ते जदो अंदर दी त्यारी हो जाए ते ओखा रखाय ते मेरा ते कुझी है नी, टेक ते मैं शबद दी रखी सी, ओ मैंनु किर्पा करी जाए ते मैंनु ए शबद दा अर्थ समझाई जाए ओ दाता ते इसे करके अगला करम खंड की बानी जोर तित्थे होर ना कोई होर तित्थे जोर महांबल सूर्थ इनमे राम रहा पर पूर ते उसो के सच खंड पिछ फिर एक गल आ जान दिये तित्थे खंड मंदल वर पांड जे को कथे ता अंतना फिर त्वाड़ी सुर्थ दे अंदर ए नहीं विशालता आ जानती ज्ञान दी बस ए इंटर्नल परस्नेलिटी डवल्मेंट जदो त्वाड़ी अंदर आ गई ता फिर मनुख इस संसार विच हर पक्खों वो क्रियेटिव हो ज देड़ी गल नू नहीं छोया पाशा नू एखो ता पाशाद अंदर एन्नी निमरता पाशाद अंदर नानक फिक्काय बोलिये तन मन फिकां होए भाई बोलने भी तो रास क्योंकि अंदर दा रास आया है ते मेरी बोली विच भी रास होएगा अंदर दा रास आया है ते मेरी बोली भी इन होएगी जिवे कवी दे कोई बोल मेरे मन नू छोंदेने इवन विचार सारे विच छोंदेने पर विचारानू लड़ी विच परोना किसे सहत कारदा काम होंदा है पर ए जदो तक इंटर्नल यो मेजिटेट नहीं करदा मेजिटेट नहीं करदा अपने आपनू ताथ तको गल बाहर नहीं आएगी ते गुरु पाध्षा नेता सानू केवल बोल दी ही गल नहीं ते सारे तो पहला एभी गलाखी है जब लग दुनिया रहिये नानक किछ सुनिये किछ कहिये पर ज़रा त्यान दे ना असी आम तोरते सुनान दे ता हां कहन दे ता हां सुन दे ने पर ज़र पहला सुन लेए अगला आदमी कहन दे है एता बड़ा मेरे मेरा मन ऐस ते आ गया है ने मेरी गल त्यान ना सुन लेए तो ऐसी किसे दी गल त्यान ना सुनिये है तो मेरी गली नहीं सुन दा मैं तेरे नल की गल करनी है पाव तो मैं नू प्यारी नहीं करता किसे नू प्यार करना ओ दी गल प्यार नाल सुन लेनी ते गुरू पाच्छा ने ते सिखाए ये जित्थे गे ने सारे यां तो पहला ओना दी गल सुनी है जे ओ सुनन दा मादा नहीं रख दे ते कुछ ऐसा कारज कीता है कि ओ सारे उत्सुक होगे भी एना कुलो सुनो पहला उन हर दुआर जान दे गुरू नाल सारे पाणी दे जा रहे ने गुरू पाच्छा पुट्टे पासे देखे पाणी बैश सारे आगे ओना दे दुआले कि विन गुन गाहक वेचिये ता गुन सहगो जाए गुन का गाहक जे मिले ता गुन लाख विकाए असियां में बहुता बोलन चक्खन होए बहुता बोल देयां अगला सुने ना सुने पहलना अगले नू सुन जोगा करो फिर उसनू गल सुना देओ गुरू पाच्छा ने सानु हर कारज दे अंदर एक क्रियेटिविटी दा एक सानु इलम दिता है ए नहीं आखेया आओ संगत करिये कहने हैं ने संगत विच सज जाओ सजना अपने आपीच क्रियेशन है ए ए पादे अंदर एस्थेटिक सेंस दें दी है मैं दिखे ए नहीं जड़े 3S हर भजन सिंग योगी हो रहां दे जड़ी संगत है बड़े डिसिप्लन दे अंदर बैठ दे सारे लाइना लगा करके हर एक दे अगे पोथी है जो बानी पड़ी जा रही है जो किर्टन हो रहे है सारे आने वो बानी सामने रखी होई है ते तुसी अंदर जो हो तो आड़े पैर चरन तोके कोल इव्यक्ती बैठा है वो तॉऔ तोल यदे नाल पैर भी पूंज करके और इनी सिवा दे नाल बड़े अदर सतकार दे नाल सजण संगत में सजघ जाओ लंगर पकान दे गाल नहीं है लंगर सजाऊन दी गाला है कि ओस नू aesthetically appealing तरीके दे नाल असी ओगलना पूल गया बड़े प्यार दे नाल किसे नू लंगर छकाऊना लंगर सजाऊना है ते हैं एक कोई बेला आंदा है जरा ठीक है ना बै भई सीरते कपड़ा राख भई असी हो जड़ी गुरुनानक दी सिख्या उनू पूल गया जे लंगर सजाऊना है ते ओस नू बड़े प्रेम दे नाल जे किसी ने रुमाल नी रख्या ते बड़े प्यार नाल रुमाल नू दे ओ महराजी सड़ी ए अथू दी मर्याद है किर्पा करके सिर काच लो ते नेजा गड़ के हैं भई तू वाली रख्या ए कुड़ी ए सिर्चे तू नी रख्या उमधी पहली जड़ी नानक फिक्के बोली ए तानमान फिका होए सानू बाध्शात वाल दस्दे ने एक कारज करंदा पर असी पूल बैठेया अपने मुडले से धानता नो हून रहतनामे विच आनता है पाग चुने कर बांदी दस्तार सजाउना पगडी बनना थे दस्तार सजाउन विच आनता है सजाउन दा मतलब है कि यू क्रियेटिवी ली हर बन्दा जडी दस्तार बन्दा वो दी परसनेलिटी उस जो नजर आउन दी है ते दस्तार सजाउना अपने आप विची क्रियेशन है और हर सिखन है और अज बहते नोजवान है इसने पुली बैठेन है असी जेकर अपना गुर्दवारे नू ही देखिये गुर्दवारे दे अंदर तुसी वेक देओ जड़ा आर्चे टेक्शर है जड़ी वास्तूकल है यह बाकिया नालो डिफरेंट है तुसी देखो के गिरजे का अर्विच जान देओ एक दिवा जड़ी एंटर कर देओ सामने आल्टर है पिछे दिवार है मती जड़ी आखरी दिवारे ओदेनाल आल्टर है पाव जड़ा पूजनस्तान ओ क्रॉस जिते जुसिस क्राइस्ट दा सिंबल लग गया थे सारे उसनों प्रे कर देनों देख गे खलो के जेकर मस्जिद वी जाओ ते जड़ी किबला दी दिवार है जड़ी की मक्के वल हुंदी है जिस वल सिजदा कीता है जान दा है और काजी भी उस वल सैनत करके और सारे ओ जड़ी नमाज है अदा करवान दा है मंदर भी जाओ उते जड़ा गरव ग्रह है जिस स्थान दे उते केवल पुजारी जन्द है ओबी दिवार दे इक पासे है पर गुर्दवारे दे अंदर जड़ा पुवित्तर स्थान है ओएक पासे नहीं है ओस सेंटर दे वेच संगत ओदे चारों पासे दें दिया है पर मंदर बीच शिखर है। तुषी तिन्टेंदे गुमबद तोड़ा जिन्न दिफरेंस है। जड़ा गुम्बद कृष्टियन्टी ओ गोथिक आट है, ओ 50% स्फियर है, जड़ा मस्जिद है, ओ 66% स्फियर है, जड़ा गुर्द्वारेद है, ओ 75% स्फियर है, है। उर गुम्बद की बेसाओं तो बीडख़ित्व बोथ दी ओ स्फियर में कृष्टियर कालच ऑफिय मृषित्व गॉर्द्वारेद है, एो निवद्वारी य। हो क्से Türk पुर्ज बल स्वारे तो गिरना लेकर खिड़ा है वह थी तेरा हिरदा भी कमल है एक खिड़ेगा ओध्य शबद दी लोगो वेच जी में गुर्दवारे दे उपर दा कमल अंधर शबद दा परकाश है ते उथ्फों दी ये खिड़ा है ते में हिड़ा रूपी कमल शबद द काश तो खिड़ेगा ते कई तरह दियां आर्ट फॉर्म्स तेरे हिर्दे विचा पर गठोन गियां इना अखरा देना अलखे मादे जाचा खांगा जी वाहे गुरुजी का खाल्चा वाहे जनुवाद सर असी क्रेटिविटी थे एस्थेटिक वली परस्नेलिटी दी गालकारे सी के जो अज साठी जनरेशन यासी समय दें के परस्नेलिटी यहाँ असल परस्नेलिटी गुरु गुरु गरंद सहिब दी अनुसार personality, creativity, ते aesthetic वाली गाल है एक कुंदी है उचाई लेकिन नाल फिर गहराई ते फिर विस्थार विशालता, ए सारियां गल्ला जिरी है मनुखी शक्सियत दा विकास उन्दै और सानु एदसे अगया है mold your सुर्थ, मत, मन ते बुद सुर्थ दी गाल, जिरी गाल किती है, inner consciousness दी गाल है तो मैं अक्सर पहले भी इते गाल करदा कि जे कोई गाल समझन लई कहानियां दा भी फैदा लिया जा सकता ता लेना चाहिए तो मैंने याद आ रही सी जो सर गाल कर रहे संसुर्थ दी तो एपिसोड है कि जोदों राम बनवा से जान दें ते भीलनी जूठे बेर करके ख़वा रही है कि कोई खटा बेर मेरे बगवान दे मूच ना पह जाए तो उदों उदी सुर्थ जेड़ी है ओनी देख रही कि मैं जूठा कर रही है उन्हों कोई लाग रही है कि मैं मिठे बेर क्वा आवा केन दे ने कि ओपिंड वाले आये ते केन लगए कि जेड़ा एथे तलाब है दे विच कीडे ने पानी कोड़ा हो गया है तुसी दे चरन पाओ राम नू केन लगए बगवान राम नू ते मिठा हो जाएगा पानी मिठा हो गया है तुसी दे चरन पाओ पानी मिठा हो जाएगा और केन देने कि उसने बीलनी ने पैर पाए ते पानी मिठा हो गया गाल सुरत दिया है प्रैसर पूरन सिख ने बड़ी कमाल दी गाल किती है वो कहने देने के दरम तुसी की खान देओ की नीव खान देओ की पहन देओ ती फिर ज cowboy अन्य एब्ली है तब फिर जरी हो प्रसनेलिटी दी गाल जरी एस्थेटिक दी गाल है वो presence of mind ती awareness दी गाल है फिर मत दी गाल किती इदे चुन high thinking है मन नीवा मत उच्ची दी गाला सी कर देया alignment दी गाला है तो आटी रहनी बहनी जेडिये ओ, intellect वाली होनी चाहिए ideal होनी चाहिए फिर मन दी गाल कर देया ते थे discipline दी गाला दी बड़ी खूब सूर्थ लाईन है गुर्बानी दी मन मरे जीवत मर जान के whosoever disciplines his mind knows the secret of life and secret of death secret of žिंदगी गाल है के सिरफ मन नूदिसेप्लन करन वाली और फिर जेडि बुद्ध दी गाल कीती है के wisdom दी तो आटा जड़ा अला दो आला इनू सुंदर बनाना है तो आटा वे वार सुंदर होना चीज़ है तो आटी इसी बुद्धी होवे ए है personality development के जदो तुसी अपनी सुरत मत मन ते बुद्ध नू मोल्ड कार लोगे असल प्रसनेल्टी है एही गाला सी गाला आप तक पुंचाना चानने है और आप दे थू फिर अपनी जनरेशन नू पुंचाना चानने है के अपनी बड़ी वार होंदा है के बड़े खूब सूरत देखन उने और साड़ा चित नहीं करदा होदे नलगाल कर ली और बड़ी वार देखी रहा है आम इंसान ने कोई ऐसी गाल नहीं के ओ कोई बड़े सोने लाग रहे होन पर तो अड़ा चित कर देख के सुसी उदे नलगाल करो ए प्रसनेल्टी डवेल्मेंट चाही दिये क्योंकि यह ज़िए उदे अंदर है उदे अंदर दा स्वापन ज़िए इनर इंजिनरिंग दी गाल ए गुर्बानी दे उनसार ज़िए प्रसनेल्टी डवेल्मेंट ए है तो ए आज दे दो लेक्चर सी वाहिगुजी का खालसा वाहिगुजी की फ़त्र